आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें दिया गया of a lens forms a sharp image on 12 meter 12 centimeter behind the lens. Glass plate 1 mm centimeter thick of refractive index 1.50 is interposed between lens and the film with its plane faces parallel to the film. At what distance from lens should object be shifted to be in the sharp focus of the film? ठीक है, यानी कि क्या हो रहा है कि एक लेंस है, ठीक है, उसके सामने अपन ने ऑब्जेक्ट रखा हुआ है यहाँ पे मान लो, ठीक है, और उसकी इमेज यहाँ बन रही है भाई 12 सेंटीमीटर बिहाइंड द लेंस, ठीक है। अब बोला गया है ग्लास प्लेट लगा दी है 1 सेंटीमीटर थिक की, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दे रखा है, ठीक है, लेंस और फिल्म के बीच में, ठीक है, यानी कि यहाँ पे लगा दी गई है, ठीक है। अब बोला गया है कि अब आपको कितने डिस्टेंस पे इसको शिफ्ट करना चाहिए, ठीक है, ऑब्जेक्ट को, कि लेंस से, लेंस से डिस्टेंस नापनी है कि कितने डिस्टेंस पे इसको शिफ्ट करना चाहिए कि अभी भी जो इमेज बने वो शार्प फोकस बने, ठीक है। तो देखो क्या होगा, सबसे पहले लेंस फॉर्मूला लगाते हैं, ठीक है, लेंस फॉर्मूला लगाते हैं इसको स्ट्राइक करके। लेंस फॉर्मूला क्या होता है अपने पास में, one upon V minus one upon U is equals to होता है वन अपॉन एफ, ठीक है। लेंस की फोकल लेंथ हमें पता नहीं है, वी और यू हमें गिवन है, ठीक है। तो वी की वैल्यू क्या है, वन अपॉन ट्वेल्व है, ठीक है, और यू की वैल्यू क्या है, one upon minus two forty है, ठीक है। तो ये हो जाएगा वन अपॉन एफ, ठीक है। लेंस के देखो इधर की साइड में पॉजिटिव लेके चल रहा हूँ और इधर की साइड में नेगेटिव लेके चल रहा हूँ, ठीक है। तो जो एफ की वैल्यू आ जाएगी आपके पास यहाँ से, वो आ जाएगी two forty upon twenty one centimetre, ठीक है। ये तो हो गई लेंस की अपनी फोकल लेंथ, करेक्ट। अब देखो लेंस के बाद जब हम यहाँ पे कोई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाली शीट रख देंगे तो उसके कारण देखो क्या आएगा, लेंस से जो रिफ्रैक्शन हो ही रहा था, अब इस शीट के कारण भी क्या आएगा, शिफ्ट आएगा, ठीक है। तो शीट के कारण जो शिफ्ट आता है वो कितना होता है, ग्लास स्लैब के कारण शिफ्ट होता है आपका T into one minus one upon mu, यही होता है शिफ्ट, ठीक है। तो टी कितना है, वन है, one minus one upon three by two लिख दिया अपन ने, ठीक है। म्यू की वैल्यू क्या है, one point two zero five zero दे रखी है तो थ्री बाई टू लिख दिया उसको, ठीक है। तो इसको लिख सकते हैं हम, शिफ्ट जो आएगा आपके पास में वो आ जाएगा वन बाई थ्री सेंटीमीटर, ठीक है। सेंटीमीटर में चल रहा है सारा कैलकुलेशन, करेक्ट। अब क्या बोलते हैं, अब जो वी डैश होगा, ठीक है, जो इमेज होगी वो कहाँ बनेगी, इमेज की लोकेशन होगी आपकी जो, वो हो जाएगी वी डैश, और वो कहाँ होगी, 240, सॉरी पहले 12 पे बन रहा था ना, तो 12 Minus one by three, ठीक है, यानी कि thirty five by three centimetre यहाँ पे बन जाएगी आपकी इमेज, क्योंकि पहले ट्वेल्व पे बन रही थी, ठीक है, जब तक शीट नहीं थी, शीट आने से थोड़ा सा शिफ्ट हो गई, ठीक है, तो शिफ्ट कितनी हो गई, शिफ्ट इस डायरेक्शन में होगी इधर, ठीक है, तो शिफ्ट हो जाएगी thirty five one by three centimetre निकाल लिया शिफ्ट। तो अब इमेज की फाइनल पोजीशन हमारे पास आ गई thirty five by three centimetre. अब इमेज की पोजीशन है, फोकल लेंथ है, तो हम निकाल सकते हैं कि यू की वैल्यू क्या होनी चाहिए, ठीक है, तो यू की वैल्यू कैसे लिखेंगे, यू की वैल्यू निकालेंगे अगेन लेंस फॉर्मूला से, यानी कि one upon V minus one upon U is equal to one upon F आएगा। This implies one upon U जो आएगा वो आएगा one upon V minus one upon F, ठीक है। तो वी की वैल्यू क्या आ रही है आपके पास में, थर्टी फाइव बाई थ्री, यानी कि three by thirty five minus इसकी वैल्यू आ रही है आपके पास में, एफ की वैल्यू थी two forty upon twenty one, तो twenty one upon two forty लिखेंगे, ठीक है। तो यू की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास में, यू की वैल्यू आ जाएगी minus five point six centimetre. तो लेंस से इतनी दूरी पे अगर अपन इसको रख देंगे तो इमेज अभी भी फोकस रहेगी। तो 5.6 centimetre is the correct answer.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।